हेलो एवरीवन, सबसे पहले तो आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। Chandrayaan 3 ने सक्सेसफुली लैंड कर लिया है छह बजकर चार मिनट पर। ये जो टाइम है वो इतिहास के पन्नों में छप चुका है। पूरी दुनिया भारत की तरफ देखती रह गई कि किस तरह से भारत ने इतिहास रच दिया और पूरे विश्व में पहला देश बन गया है मून के साउथ पोल पे सक्सेसफुली लैंड करने वाला। तो आज का दिन हम सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा खास है। आज हम आ, पूरे देश में बहुत ज़्यादा आज खुशियाँ मनाई जा रही हैं और आप सभी को भी बहुत सारी शुभकामनाएं, बहुत सारी you know बहुत सारी बधाई। मतलब आज तो मैं भी इतनी खुश हूँ कि आ, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या बोलूँ। चलो खैर, खुशी ठीक है अपनी जगह, लेकिन अब एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से बहुत सारे क्वेश्चंस बनने वाले हैं। तो एक एक करके मैं आज इस वाली वीडियो में बहुत सारे क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आई हूँ कि एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से क्या-क्या क्वेश्चंस यहाँ पे बनेंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सो, एक एक करके सबसे पहले देखो चंद्रयान फर्स्ट, जब चंद्रयान फर्स्ट को जब लॉन्च किया गया था 22 अक्टूबर 2008 को लॉन्च किया गया था और इसके अंदर जो लॉन्चर गया था ये कौन सा था, P S L V C eleven, ये लॉन्चर गया था। उसके बाद जब चंद्रयान 2 को लॉन्च किया गया 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया और इसमें G S L V mark three rocket का यूज किया गया। यही सेम रॉकेट chandrayaan 3 में भी लॉन्च किया गया है। अब जो थर्ड वाला है, यहां से देखो क्या क्या क्वेश्चंस बनेंगे। शुरू से शुरू करते हैं हम, एक भी पॉइंट मिस मत कीजिएगा। सबसे पहली चीज 14 ऑफ जुलाई को इसे लॉन्च किया गया 2023 में। ये कब पहुंचता है, 23 ऑफ अगस्त को छह बजकर चार मिनट पर इसने क्या किया, सक्सेसफुली लैंड कर लिया है। छह बजकर कहाँ पे लैंड किया, जो मून का साउथ पोल है। साउथ पोल जो है ये एक ऐसा एरिया है जो हमेशा ढका रहता है, जहां पर सूर्य की किरणें नहीं पहुंच पाती हैं। कहा जाता है कि इस वाले एरिया में बहुत सारे मिनरल्स, बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके ऊपर रिसर्च किया जाएगा। यहाँ पे पानी भी है, है ना, यहाँ पे मिनरल्स भी हैं। तो अब क्या है, हमारा जो पहला मिशन था, हमारा जो उद्देश्य था इसको लॉन्च करने का, पहला उद्देश्य था सक्सेसफुली साउथ पोल पे लैंड करना, वो पूरा हो चुका है। अगला जो उद्देश्य है वो है यहाँ पे रिसर्च करना। इसकी जानकारियां तो हमें रिसर्च के बाद ही मिलेंगी। अब सुनिएगा, चलो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपसे पूछा जाएगा, isro को कितना पैसा दिया गया था इस पूरे प्रोजेक्ट के लिए? तो ये दिया गया था 600 करोड़ रुपए से ज्यादा जो है वो अमाउंट यहाँ पे isro को अलोच किया गया था, इतना कॉस्ट दिया गया था। ठीक है, तो जो हमने चंद्रयान 2 भेजा था ना, सेकंड वाला जो हमने भेजा था, इसमें क्या-क्या चीज देखो आपसे डिफरेंस पूछा जाएगा, what is the difference आपसे पूछा जाएगा, सीधा सीधा सवाल बनेगा, what is the difference between Chandrayaan 2 and 3? 1 तो छोड़ ही दो क्योंकि, अ, 1 में तो ऐसा, अ, विक्रम ऐसे लैंडर और रोवर भेजा ही नहीं गया था, ठीक है। तो जो सेकंड वाला था इसमें क्या गया था, लैंडर गया था और इसमें रोवर गया था और इसमें ऑर्बिटर भी भेजा गया था, ठीक है। अच्छा, तो अब ये तो, ये तो बात हो गई किसकी, सेकंड वाले की बात हो गई। हम थर्ड की बात करते हैं, Chandrayaan 3 जो है इसमें सेम लैंडर भेजा गया है, इसमें सेम रोवर भी भेजा गया है, लेकिन ये ध्यान रखिएगा इसमें ऑर्बिटर नहीं भेजा गया। ऑर्बिटर जो सेकंड में भेजा था वो अब तक काम कर रहा है, वो अभी तक काम कर रहा है। 2019 में जो हमने भेजा था अभी भी वो वहाँ, वहां पे काम कर रहा है। अच्छा, तो लैंडर का नाम क्या है, लैंडर का नाम हो जाएगा विक्रम, जो कि चंद्रयान 2 में भी सेम नाम था, और रोवर का नाम क्या हो जाएगा, प्रज्ञान। तो जो विक्रम नाम रखा गया है ये, अ, विक्रम साराभाई के नाम पे रखा गया है, ठीक है। और प्रज्ञान का मतलब होता है ज्ञान, ये नाम लैंडर और रोवर दोनों में सेम नाम रखे गए थे। अच्छा, Chandrayaan 3 के अंदर ही जो कि रॉकेट भेजा गया था ये भी वही है जो चंद्रयान 2 में गया था, यानी कि G S L V mark 3, ठीक है, सेम यही वाला रॉकेट जो है वो भेजा गया है। ये तो सारी चीजें हो गई यहाँ पर। अब क्या पूछा जाएगा, आपसे पूछा जा सकता है कि इसका वेट कितना रहा। टोटल वेट की बात करेंगे तो 3900 केजी जो है, कितना, 3900 केजी टोटल इतना वेट रहा है इसका, ठीक है। चलो, इसके अलावा और कौन से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं आपसे। एक आपसे पूछा जा सकता है कि चंद्रयान 2 और Chandrayaan 3 में क्या डिफरेंस था। एक तो ऑर्बिटर का मैंने बताया, एक और डिफरेंस आपसे पूछा जा सकता है, एक और डिफरेंस जो है वो पूछा जा सकता है क्या, इस बार जो था लेजर डॉपलर वेलोसीमीटर का यूज किया गया था, लेजर डॉपलर वेलोसीमीटर का यूज किया गया था, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट आपसे पूछा जाएगा डायरेक्टर कौन रहे, जो Chandrayaan 3 जो मिशन था इसको डायरेक्ट किसने किया है, रितु करिधल ने डायरेक्ट किया है, रितु करिधल, जिन्हें कि isro के, अ, sorry, अ, rocket women of India के नाम से जाना जाता है। जैसे रॉकेट मैन ऑफ इंडिया के सिवान को कहते हैं, ऐसे ही रॉकेट वुमेन ऑफ इंडिया जो है ये रितु करिधल को कहा जाता है। अच्छा, ये तो बात हो गई थर्ड वाले मिशन की, लेकिन अगर मैं पूछूं जो सेकंड मिशन था चंद्रयान सेकंड, इसमें जो डायरेक्टर थे ये कौन थे, मुथैया वनीथा नाम है इनका, मुथैया वनीथा नाम है। ये थे सेकंड वाले प्रोजेक्ट के अंदर जो डायरेक्ट कर रहे थे, ठीक है। अच्छा, इसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट चीज आपसे पूछी जा सकती है, जो कि आपसे ये पूछा जाएगा जो हमने चंद्रयान फर्स्ट भेजा था उस टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन थे, तो याद रखिएगा अटल बिहारी वाजपेयी जी थे। और अगर पूछ लिया जाए जब सेकंड भेजा गया उस समय प्राइम मिनिस्टर कौन थे, तो हमारे मोदी जी थे, ठीक है। और थर्ड वाला पूछा जाए तो इसमें भी सेम कौन हो जाएंगे, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी। तो ये सारे क्वेश्चंस हैं जो कि आपके एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चंस मोर देन सफिशिएंट है जो यहाँ से पूछे जा सकते हैं आपके चंद्रयान मिशन से, क्योंकि अब जो रिसर्च के ऊपर क्वेश्चंस बनेंगे वो तो हमें तब पता चलेगा जब रिसर्च स्टार्ट होगा। आज तो सक्सेसफुली लैंड हुआ है, रिसर्च स्टार्ट होने के बाद बाकी की जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको अपडेट कर दी जाएगी। ये सारे क्वेश्चंस रट लीजिएगा गाइस, हर हाल में आपके एग्जाम में क्वेश्चंस चंद्रयान से बनेगा ही बनेगा। तो एक एक चीज आप लोगों को नोट कर लेनी है यहाँ पे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ में। आपको सेशन अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा सो that कि मेरी आगे आने वाली जो नई वीडियोस हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you so much, have a good day, take care, bye bye.